स्वागत है आप सबका बिग बैश लीग के मैच नंबर 10 के अंदर। मुकाबला है यहाँ पे मेलबर्न रेनेगेड्स बनाम ब्रिस्बेन हीट के बीच में, जो खेला जाएगा मार्वल स्टेडियम डॉकलैंड्स के ऊपर। मैच टाइमिंग है दोपहर के एक बज के पैंतालीस मिनट। तो बहुत ही बढ़िया आपको यहाँ पे मैच देखने को मिलने वाला है। इस वीडियो में टोटल 85 स्लाइड्स है जो आपको हेल्प करेगी बेस्ट फैंटेसी टीम बनाने के अंदर। इस स्टेडियम पर नया रूल लागू हुआ है। आप ये पहले स्टेडियम देखिए, ये आपको आधुनिक युग का स्टेडियम लगता है, फ्यूचर वाला। इसमें रूफ लगे हुए हैं, अगर बारिश आती है स्टेडियम के ऊपर तो रूफ बंद हो जाती है। ये देखो इस तरह से खूबसूरत ग्राउंड है। अब रूल क्या कहता है, पहले यहाँ पर ये होता था जब बॉल रूफ पे लग जाती थी ना तो सिक्स दिया जाता था। तो कई बार ऐसा होता था जो बॉल सीधी खड़ी हो जाती है, जो फील्डर के हाथ में आनी होती है, उसको भी रूफ पे लगने के बाद सिक्स दे दिया जाता था। बट अब क्या कहता है बिग बैश लीग का नया रूल कि अंपायर फैसला करेंगे अगर बॉल छक्का जारी हो, ठीक है, एकदम लंबा, और जब जाके रूफ पे बॉल लगती है तो अंपायर इसको सिक्स दे सकता है। और अगर बॉल ऐसे सीधी ऊपर चढ़ जाती है और फील्ड के एरिया में बॉल आके गिरती है, अगर रूफ नहीं होती, तो यहाँ पर उस बॉल को डेड बॉल माना जाएगा। ये खासियत है भाई साहब स्टेडियम की। आप देखें ये अलग स्टेडियम है, ये अद्भुत स्टेडियम है, ये अविश्वसनीय स्टेडियम आप देख सकते हैं, मार्वल स्टेडियम, इसके फ्यूचर स्टेडियम भी कहते हैं। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, क्या फायदा है, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आती है मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर दे दूंगा। ज्वाइन कैसे करना है, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। व्हाट्सएप चैनल भी आप ज्वाइन कर सकते हो, इसका भी लिंक मैंने आपको नीचे दिया हुआ है। चलते हैं पिच रिपोर्ट की तरफ। मार्वल स्टेडियम डॉकलैंड्स, ये फ्यूचर स्टेडियम है, खूबसूरत मैदान है, इसके ऊपर आपको रूफ देखने को मिलती है। तो इस वेन्यू पे होता क्या है, बैटर्स को हेल्प मिलती है, प्लस आपको ध्यान देना है जो बॉलर्स हार्ड लेंथ हिट करते हैं स्पेशली पेसर्स, वो बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। और इस वेन्यू के ऊपर लास्ट टी ट्वेंटी का मैच खेला गया था 29 जनवरी 2023 के अंदर। मैच था मेलबर्न रेनेगेड्स बनाम ब्रिस्बेन हीट का। क्या होता उसके अंदर, जो टीम पहले बैटिंग करने आती है एक सौ बासठ बनाती है, एक सौ तिरसठ का टारगेट दिया 5 विकेट गवा के। फिर जो टीम चेस करने आई वो 7 बॉल रहते टारगेट चेस कर जाती है और 7 विकेट से जीत दर्ज करती है। 142 बना 7 विकेट गवा के। जो टीम चेस करने आती है वो 10 बॉल रहते टारगेट चेस कर जाती है और 6 विकेट से जीत दर्ज करती है। फिर एक सौ बासठ बना दोबारा, यहाँ पे कितनी बार एक सौ बासठ बने आपको पता है? जो पिछले 6 मैचेस यहाँ पर खेले गए उनमें 3 बार एक सौ बासठ बना है यहाँ पर। तो एक सौ बासठ बना, जो टीम चेस करने आई एक सौ छप्पन पे रुक गई। फिर इससे पहले एक और बार एक सौ बासठ बना 8 विकेट गवा के, जो टीम चेस करने आती है वो लास्ट बॉल पे मैच जीत जाती है 6 विकेट से। एक सौ पचपन बना टारगेट चेस 2 बॉल रहते, एक सौ चौहत्तर बना टारगेट चेस 1 बॉल रहते। तो इस वन पे इतिहास गवाह रहा है, हमेशा क्लोज मैचेस देखने को मिलते हैं, लास्ट ओवर तक, लास्ट के 1-2 बॉल तक मैच जाता है। इस स्टेडियम की खासियत रही है। अब देखें ये जो स्टेडियम है ना, ये मेलबर्न के अंदर मौजूद है, जो डॉकलैंड है मेलबर्न के अंदर आता है।
पास ही में वो डॉक यार्ड है जिसको हम कहते हैं ना, नाव वगैरह आते हैं स्टेडियम के, तो ये खासियत है, इसलिए इसको डॉकलैंड्स कहा जाता है। तो ये मेलबर्न रेनेगेड्स का होम ग्राउंड है, मेलबर्न के अंदर ये मैदान है। मेलबर्न रेनेगेड्स ने इस वेन्यू के ऊपर पचपन मैचेस खेले हैं, बाईस मैचेस जीता, रिकॉर्ड खराब है और करीबन तैंतीस मैचेस हारे हैं। ब्रिस्बेन हीट ग्यारह में से चार जीती है, सात मैचेस हारी है। बैटिंग फर्स्ट करते हुए ग्यारह मैचेस जीते गए, चेस करते हुए दस मैचेस जीतेंगे। इस वेन्यू पे ज्यादा फर्क पड़ता नहीं है, जो टीम अच्छा गेम दिखाती है उसको यहाँ पर जीत मिलती है। प्रति ओवर एट पॉइंट थ्री के आसपास रन बनते हैं। और जो लास्ट मैच यहाँ पर खेला गया था एम आर वर्सेस बी एच के बीच में, रेनेगेड्स और ब्रिस्बेन हीट के बीच में, उनतीस तारीख को सेम ये टीम इस मैच में खेलने वाली है जो भी हम कवर कर रहे हैं। तो आठ विकेट वहां पे पेसर्स ने निकाला था। Overall wicket column last इक्कीस मैचेस के अंदर पेसर्स ने एक सौ सत्तर विकेट निकाला है। पहली पारी में तिरासी, दूसरी पारी के अंदर सत्तासी। राइट आर्म पेसर्स का एक सौ अड़तीस विकेट है, लेफ्ट आर्म पेसर्स का बत्तीस विकेट है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर आप पहली पारी की बॉलर्स लेके बैठ जाओ, भाई साहब मैच क्लोज जाते हैं। इसका मतलब क्या, दूसरी पारी में विकेट्स गिरते हैं, ज्यादा विकेट गिरे उल्टा। पेसर्स का पहली पारी में तिरासी, दूसरी पारी में चार विकेट ज्यादा सत्तासी। स्पिनर्स के तिरासी विकेट्स हैं दोनों पारी को मिला के, पहली पारी में इकतालीस, दूसरी पारी के अंदर बयालीस, एक विकेट ज्यादा है। ऑफ स्पिनर्स आठ, लेग स्पिनर्स पैंतालीस, चाइनामैन ग्यारह, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का उन्नीस विकेट है। अब मैं आपको पिचेस की फोटोज दिखाता हूं। ये जब लास्ट ईयर आप खुद देखो लोगो लगा हुआ है, मैं कुछ नहीं कह रहा, आप खुद देख लो। ब्रिस्बेन का लोगो है अगेंस्ट मेलबर्न रेनेगेड्स। जब लास्ट टाइम मैच हुआ था ना तो भी मैंने पिच की फोटो निकाल के रखी थी, पता है मेरे को फ्यूचर में काम आएगी। मेरा काम भाई साहब यही है, मैं क्रिकेट के पीछे पागल हूँ और पागल रहूँगा, ठीक है। तो पिच देखो ऐसी दिखती है, बेहतर पिच होती है और हार्ड लेंथ पे दिक्कत आती है कई बार बैटर्स को। आ, सामने वाली गेंद डालो आप वो लंबे लब, सीधे शॉट्स मारते हैं, एकदम बाउंसर डाल दो तो उसको खेल लेते हैं, बीच वाली लेंथ पे फंसते हैं, शॉर्ट ऑफ गुड लेंथ आप कह लो। ऐसी पिचेस यहाँ पर आमतौर पर देखी जाती है। ये देखो, दिख रही है, हम्म, ये क्लोज व्यू है पिच का। एक चीज़ दिखाता हूँ आपको, चलो मैं पिच के ऊपर, ये मार्वल स्टेडियम पे इस पिच में एक बीच की ऐसी लाइन दिखती है, ये होती है जी हाँ, क्योंकि ये ड्रॉप इन पिच होती है, दूसरे जगह से पिच बनाई जाती है, उसको स्टेडियम में एक बड़ी सी क्रेन के थ्रू आके लगा दिया जाता है, तो ऐसी लाइन सी बनी रहती है। इसमें जब बॉल गिरती है ना तो बैटर को लगता है बाउंसर वाला स्पॉट है, तो यहाँ पे बॉल गिर रही तो बाउंसर आनी चाहिए, बट बॉल घुटने पे आके लगती है कई दफ़ा। एक दो विकेट मिले ऐसे कई बॉलर्स को, विल सदरलैंड जैसे बॉलर को, डैनियल सैम्स को, ठीक है। ये देखें आप डायमेंशन सामने पिचहत्तर स्क्वायर आपको पैंसठ मीटर फिक्स दिखता है यहाँ पर, बीच वाली पिच पे मैच हुआ था। ये स्टेडियम का भी खूबसूरत है मैदान, अपना मार्वल स्टेडियम आप देखें, ये आधुनिक स्टेडियम है जहां पर आपको रूफ बंद होती हुई दिख जाती है। ये स्पेशल पिच रिपोर्ट है फ्रॉम द मार्वल स्टेडियम। बारिश के चांसेस हो तो भी दिक्कत नहीं है, और ना हो तो और बढ़िया स्टेडियम की रूफ खुली रहेगी। कैसी लगी बताना कमेंट करके, चैनल पर सब्सक्राइब कर लो।
सेम न्यूज़ है भाई साहब, ब्रिस्बेन हीट के अंदर कोई दिक्कत नहीं है। मेलबर्न रेनेगेड्स में आपको नहीं दिखेंगे पीटर सडेल इस मैच के अंदर। दोनों टीम्स ने 20 मैचेस खेले हैं, 13 रेनेगेड्स जीती, 7 ब्रिस्बेन जीती, 11 की बात करते हैं। जो क्लार्क ओपन करेगा क्वेने डिकॉक के साथ। पहली बार आप क्वेने डिकॉक को बैटिंग करते हुए देखोगे। लास्ट मैच हुआ था जो जिलोंग के ऊपर कॉल्ड ऑफ हो गया पिच कंडीशंस की वजह से। Jack Ferris, MC Gurk, Aaron Finch, Jonah Wells, Nick Maddinson, Will Sutherland आते हैं। फिर यहाँ पे Tom Rogers, Mujeeb, Adam Zampa, Kane. अब दिक्कत क्या है, सीरियसली कहूँ, निक मेडिसन टू डाउन आएगा, बट मैं चाहता हूँ फिंची आए ऊपर, क्योंकि सोनी ने बहुत रन बनाए, वेल्स को मौका मिले। वैसे निक मेडिसन भी खराब नहीं है, बट मैं जो फॉर्म वाइज है एक प्लेयर का स्टाइल है उस हिसाब से लाइनअप सेट किया। अब चलते हैं ब्रिस्बेन हीट की तरफ। मनरो ओपन करेगा यहाँ पर कप्तान इस टीम का जॉर्ज ब्राउन के साथ। Matt Renshaw one down, two down आपको सैम बिलिंग्स जाते हैं। होता क्या, अगर मनरो आउट होते हैं तो रेंशो आते हैं, अगर जॉर्ज ब्राउन आउट हो गए तो लेफ्टी राइटी मेंटेन करने के लिए एक और राइटी बैटर आता है, वो है Nathan MC Sweeney, Paul Walter, Michael Neser, Bartlett, Swepson, भाई साहब स्पेंसर जॉनसन। 10 करोड़ वाले जो अपने गेंदबाज है, गुजरात टाइटंस के लिए खेलता हुआ दिखेगा। मैट कुनमैन आपको दिख जाएंगे इसी टीम में, कहीं नहीं जाते खेलने। Quinton de Kock head to head नहीं खेला, वेन्यू नहीं खेला, फॉर्म 12 1 5 2 2 50 नबाद, इस तरह से भाई का फॉर्म रहा है। देखते हैं कैसा प्रदर्शन देता है इस मैच के अंदर। जो क्लार्क चार मैचेस में 182 रन है, 150 का स्ट्राइक रेट है, एक कैच एक स्टंपिंग करी है भाई ने। फॉर्म की बात करते हैं तो छः फोर्टी टू दो चौवन इस टीम के अगेंस्ट रन करें। देखो बैटिंग फर्स्ट 85 4, चेस के ऊपर बासठ और इकतीस है। वेन्यू के ऊपर दो मैचेस के अंदर 69 रन है, 10 रन और 59 रन चेस के ऊपर आए हैं। देखते हैं कैसा प्रदर्शन देता है बंदा। एक्सपेक्टेशंस बहुत है प्लेयर से, स्टाइलिश प्लेयर है, इंग्लैंड से आता है। जैक फिरस एम सी गर्ग पाँच मैच बासठ रन से, बैटिंग फर्स्ट छः चालीस तीन, चेस के ऊपर सात छः। चेस पे बहुत बेटर खेलते हैं वैसे ये। वेन्यू के ऊपर नौ मैचेस में वन फोर्टी नाइन रन से एक सौ पाँच का स्ट्राइक रेट है। बहुत ही कॉन्फिडेंट बंदा है ये, ऐसा लगता है ये नॉकिंग करने आया है यहाँ पे नेट्स के अंदर थ्रो डाउन से। बैटिंग फर्स्ट आठ छः बत्तीस एक, चेस के ऊपर बीस सात तीस इक्कीस चौबीस और फॉर्म फोर्टी एट इकतीस एक सौ पच्चीस पंद्रह पाँच। निकी पंद्रह मैच दो सौ अट्ठासी रन है, बाईस की औसत है। बैटिंग फर्स्ट छः मैचेस में एक सौ तिरपन रन, चेस के ऊपर नौ मैच में एक सौ पैंतीस है और एक फिफ्टी कर चुका है ये। वेन्यू के ऊपर तेरह मैच में दो सौ आठ रन है, एक सौ सत्रह का स्ट्राइक रेट, तीन विकेटें। बैटिंग फर्स्ट उनतीस तीन इक्कीस तीन जीरो, चेस के ऊपर सत्रह उन्नीस छः छियासठ आई मीन छियासठ अड़सठ तीन एक उनचालीस, फॉर्म छः जीरो जीरो एक जीरो दो उनचालीस अट्ठासी बीस। फिंची चौदह मैच पाँच सौ पंद्रह रन है, फोर्टी थ्री की औसत है, एक सौ तीस का स्ट्राइक, पांच फिफ्टीज है, चौदह मैचेस में एटीट्यूड में बहुत अच्छे आंकड़े हैं। बैटिंग फर्स्ट पांच मैच के अंदर वन सेवेंटी नाइन रन है, चेस के ऊपर नौ मैच में तीन सौ सैंतीस रन है। इस वेन्यू पे फोर्टी थ्री मैचेस खेला जिसमें एक शतक है, तेरह अर्धशतक है। ये ऊपर नहीं आएंगे तो भाई साहब कौन आएगा इस गेम में। सोलह सौ के करीबन रन है, एक सौ पैंतीस का स्ट्राइक रेट है। बैटिंग फर्स्ट बीस मैचेस के अंदर सिक्स फोर्टी नाइन रन है, चेस के ऊपर पचास की औसत है, तेईस मैचों में नौ सौ तेरह रन है।
वेल्स तेईस मैच चौंतीस की औसत है, बट जो इसने सारे रन्स बनाए ना हेड टू हेड वेन्यू के ऊपर, ये सब 90 परसेंट ओपनिंग करते हुए बनाया है। अब क्या करता है, थ्री डाउन खेलने आता है भाई, अलग ही लेवल है इनका भी। जॉनो वेल्स चौंतीस की औसत, तेईस मैचेस में चार सौ सात रन है, एक फिफ्टी है। बैटिंग फर्स्ट ग्यारह मैच में दो सौ तेईस, चेस के ऊपर सात मैच में एक सौ चौरासी है। इस मैदान पे दस मैच में सत्ताईस की औसत, एक सौ पैंसठ रन है। देखते हैं क्या कर पाते हैं ये। आ, अच्छे क्रिकेटर हैं जॉन वेल्स, बट ये इनको बैटिंग ऑर्डर सूट करता नहीं, इनको टू डाउन खेलना पसंद है, खिलाड़ी इनको फोर डाउन है। सदरलैंड सात मैच में फोर्टी नाइन तीन विकेट्स हैं, बॉलिंग फर्स्ट तीन में तीन, बॉलिंग सेकंड तीन मैच में जीरो विकेट है। और वेन्यू के ऊपर सत्रह मैचेस के अंदर नौ विकेट, बॉलिंग फर्स्ट आठ मैच में छः, बॉलिंग सेकंड सात मैच में तीन विकेट है, नौ की इकोनॉमी है। इनफॉर्म प्लेयर है ये। टॉम रॉजर्स छः मैचेस में दस विकेटें, पचपन रन, ये वेन्यू इनको रास आ सकता है। दस मैच में सत्रह विकेट निकाल चुके हैं। बॉलिंग फर्स्ट तीन मैच में पाँच, बॉलिंग सेकंड सात मैच में बारह विकेट है। हेड टू हेड में भी नंबर्स बहुत अच्छे हैं, special player to watch out. Kane मामा बारह मैचेस में तेरह विकेटें हैं, बॉलिंग फर्स्ट छः मैचेस के अंदर चार, बॉलिंग सेकंड छः मैच में नौ विकेट है, चार बार विकेटलेस गया है। इस वेन्यू के ऊपर पच्चीस मैचेस के अंदर छत्तीस विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट पंद्रह मैच चौंतीस I mean चौबीस विकेट है, बॉलिंग सेकंड दस मैचेस में बारह विकेट है, सात बार विकेटलेस गया बंदा। एडम जैम्पा इस मैच में दिखेंगे, सोलह मैच में अठारह विकेट, बॉलिंग फर्स्ट आठ मैच में दस, बॉलिंग सेकंड आठ में आठ विकेटें हैं। वेन्यू पे आठ मैच में तेरह, बॉलिंग फर्स्ट पाँच मैच में आठ, बॉलिंग सेकंड तीन मैचेस में पाँच विकेट है। अच्छे गेंदबाज हैं, लाइन लेंथ पकड़ के डालते हैं, स्पेशल प्लेयर होगा। मुजीब के के आर ने खरीदा भाई साहब इसको, दो मैच में एक विकेट है, वेन्यू के ऊपर चार मैचेस में दो विकेट है। है अच्छे बॉलर, देखते हैं क्या कर पाते हैं इस गेम के अंदर। जॉर्डन कॉक्स मौजूद नहीं है, शॉन मार्श के स्टार्ट सबके निकाले थे मैंने, और जो जो प्लेयर स्क्वाड में ही नहीं तो क्या ही मतलब। Starting over Tom Rogers, Mujeeb, Will Sutherland. पिछले गेम में देखो क्या हुआ था, रॉजर्स ने वो मैच सिर्फ सात ओवर का ही हुआ था, सात आठ ओवर का, फिर आपको पता है फिर क्या हो गया था उस गेम के अंदर, पिच खराब, पिच जिलोंग के अंदर पिच खराब हो गई थी, इसलिए पहला तीसरा रॉजर्स ने डाला, सिडल ने दूसरा चौथा डाला था, विल सदरलैंड ने पांचवा सातवां, मुजीब ने छठवां डाला था। चलते हैं आगे की तरफ। जॉश ब्राउन दो मैचेस में 46 रन है, बैटिंग फर्स्ट 39 सात, वेन्यू के ऊपर 39 किया, बैटिंग सेकंड करते हुए प्रैक्टिस गेम में इसने 130 ऐसे कुछ बनाए थे जिसमें सात आठ छक्के शामिल थे। आ, लंबे रीच है इनकी, लंबे लंबे हिट मारते हैं, स्क्वायर बाउंड्री छोटी है पैंसठ मीटर की। देखते हैं कैसा क्या करता है इस गेम के अंदर। लास्ट गेम में बहुत अच्छा दिखा था, जिस तरह से खेला था, बहुत पॉजिटिव अप्रोच थी जॉश ब्राउन की। कॉलिन मनरो छः मैचेस में एक सौ तिहत्तर रन से पैंतीस की औसत है, बैटिंग फर्स्ट जीरो बावन बीस आठ, चेस के ऊपर अट्ठावन नाबाद और पैंतीस। वेन्यू पे सात मैच में दो सौ दो रन है, बैटिंग फर्स्ट एट्टी टू पाँच बीस बारह नाबाद एक, चेस के ऊपर फिफ्टी एट नाबाद चौबीस। कमाल के आंकड़े। रिसेंट फॉर्म एक नंबर है, फोर्टी सिक्स नाइन्टी नाइन नाबाद, फोर्टी फोर नाबाद, छत्तीस नाबाद, एक चार पचपन, बहत्तर नाबाद। और फिर आते हैं Nathan MC Sweeney, head to head नहीं खेला, वेन्यू के ऊपर छह रन है, बैटिंग फर्स्ट करते हुए फॉर्म ठीक ठाक रहा, हर गेम में कुछ ना कुछ रन बना के जाता है। Matt Renshaw low risk shots खेलता है ये, बॉल ज़्यादा लेता है। नौ मैचेस के अंदर 219 रन है, 128 का स्ट्राइक रेट है, 27 की औसत है। बैटिंग फर्स्ट आठ तीन पैंसठ पैंतीस तीस उनतीस, तीस के ऊपर बाईस जीरो सत्ताईस नाबाद। इस मैदान पे रेंशो ने बानवे रन करें, बैटिंग फर्स्ट पैंसठ, चेस के ऊपर सत्ताईस नाबाद, एक सौ तिरपन का स्ट्राइक रेट है। These are very encouraging numbers. Sam Billings चार मैच तिरसठ रन, चार कैच पकड़ा, नाइन्टी सेवन का स्ट्राइक रेट है, क्योंकि सामने जैम्पा होता है। जैम्पा वर्सेस सैम बिलिंग्स का मैचअप आप देखना। बैटिंग फर्स्ट बाईस पच्चीस, इसके ऊपर दस नाबाद छः। फॉर्म नीचे देख लो, तेईस अठारह दस छिहत्तर नाबाद, जीरो दो नाबाद, चौदह जीरो नाबाद, पाँच नाबाद। Paul Walter head to venue नहीं खेला, बट जिस तरह से गेंदबाजी कर रहा है बंदा, पिच इनको ये रास आ सकती है। हार्ड लेंथ आप हिट करो, आपके पास हाइट है, पॉल वाल्टर करके जा सकते हैं कुछ कीर्तिमान। बॉलेट पांच मैच में सात विकेट, बॉलिंग फर्स्ट चार मैच में पांच, बॉलिंग सेकंड एक मैच के अंदर दो विकेट है। इस वेन्यू के ऊपर तीन मैच में पांच विकेट निकाल चुका है। बॉलिंग फर्स्ट दो मैच में तीन, बॉलिंग सेकंड एक मैच में दो विकेट है। अच्छा फॉर्म है इसका बिग बैश लीग के अंदर, दो मैचेस के अंदर पांच विकेट निकाल चुका है। नीसर बारह मैचेस के अंदर अठारह विकेट्स, हेड टू हेड के अंदर एक सौ आठ रन से आठ की इकोनॉमी है। ये नई गेंद से विकेट नहीं निकालते नीसर और बर्लेट, तो टीम बैकफुट पे चली जाती है। बॉलिंग फर्स्ट चार मैच में पांच, बॉलिंग सेकंड आठ मैच में तेरह विकेट हैं। वेन्यू के ऊपर छह मैच में नौ विकेट निकाल चुका है। मोस्टली चला है जब भी ये खेला है इस वेन्यू पर हेड टू हेड के अंदर। स्पेंसर जॉनसन इस टीम के अगेंस्ट बहुत अच्छा स्पेल था, चार ओवर के अंदर तेईस रन दिया था इसने बॉलिंग फर्स्ट करते हुए इसी वेन्यू के ऊपर। देखते हैं hard length back of the इस वेन्यू पे रास आती है और ये करके जा सकते हैं ठीक ठाक काम। बॉलिंग फर्स्ट में तो स्पेशल हो ही जाता है, पावर सर्ज में डालना, डेथ में डालना। मैट कुनेमन चार मैचेस में चार विकेट, बॉलिंग फर्स्ट तीन मैच में चार, बॉलिंग सेकंड एक मैच में जीरो विकेट है। वेन्यू के ऊपर तीन मैच में एक विकेट, बॉलिंग फर्स्ट दो मैच में जीरो और बॉलिंग सेकंड में एक में एक विकेट आएगा। करेक्ट कर लेना भाई उसको। मैट स्वैप्सन दस मैचेस में आठ विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट चार मैच में तीन, बॉलिंग सेकंड छः मैच में पाँच विकेट। मिडिल ऑर्डर में बहुत अच्छे स्पिन खेलने वाले प्लेयर है, फिंच, जॉना वेल्स, ये सब स्पिन अच्छा खेलते हैं। वेन्यू के ऊपर चार में चार विकेट, बॉलिंग सेकंड करते हुए और दो बार विकेट लस गया है। फिर आते हैं यहाँ पर जैकवुड, ये आपको नहीं देखेंगे। ब्रायन आ सकता है, सात मैच में एक सौ चौंतीस रन, वेन्यू के ऊपर तीन मैच में एक सौ बारह। जिम्मी पैरिसन देख सकते हैं, बहुत अच्छा प्लेयर है, बहुत कम होता है कि जिम्मी पैरिसन बाहर बैठ जाए, फॉर्मर कैप्टन है इस टीम का। विल्डरमत, विल प्रेशविच, पिछले गेम में माइकल निसर का पहला तीसरा ओवर था, बर्लेट का दूसरा, चौथा, सोलहवां, उन्नीसवां। इसका अर्थ है कि बर्लेट को ज़्यादा महत्व दी जाती है। स्पेंसर जॉनसन का पांचवा, पंद्रहवा, स्वेप्सन का छठवां, आठवां, दसवां, बारहवां, कुनेमन का सातवां, चौदहवां, अठारहवां, पॉल वाल्टर का नौवां, ग्यारहवां, तेरहवां, सत्रहवां। जहाँ पे बॉल ग्रिप करती है पॉल वाल्टर इफेक्टिव होते हैं, यहाँ पे इतनी ग्रिप नहीं करती, बस उनकी हाइट की वजह से बैक ऑफ द लेंथ पे थोड़ी बहुत हेल्प मिल सकती है एक आध दो ओवर के लिए सिर्फ। जो क्लार्क वर्सेस नीसर, 21 बॉल 23 रन 3 इनिंग्स में एक बार आउट किया है। स्वेप्सन ने 11 बॉल में 16 रन देके दो इनिंग्स में एक बार आउट किया। पॉल वाल्टर ने एक इनिंग्स में एक बार आउट किया। क्वेनी डिकॉक को कोई मैचअप नहीं है, फेस नहीं करा इन बॉलर्स को। जैक फ्रेसर एमसी वर्सेस स्वेप्सन नीसर एक एक बार आउट किया है। निक मेडिनसन की बात करते हैं तो ये फंसे हैं स्वेप्सन के सामने, पांच इनिंग्स में तीन बार आउट हुआ है। तो यही डर है, ये जो दो प्लेयर्स है जैक और निक मेडिनसन, ये भी मिडल फेस में खेलते हैं, ये दो स्वेप्सन को विकेट देके जा सकते हैं। बीस बॉल तेईस रन पांच में तीन बार आउट। कुनेमान दो इनिंग्स में एक बार आउट किया है, ग्यारह बॉल में बीस रन देके। जॉन वेल्स वर्सेस स्वेप्सन अच्छा खेला, छह इनिंग्स में एक बार आउट हुए हैं, चौंतीस बॉल में अड़तीस रन है। बलेट ने नौ बॉल में नौ रन देके दो इनिंग्स में एक बार आउट किया है। कुनेमान ने चौदह बॉल में बारह रन देके चार इनिंग्स में दो बार आउट किया है। फिंच वर्सेस नीसर सत्रह बॉल बीस रन और पांच इनिंग्स में दो बार आउट किया हुआ है इनको। Will Sutherland का कोई मैचअप नहीं है, ज़्यादा फेस नहीं किया, नया लड़का ही अभी। Colin Munro against Zampa, this is the battle to watch out. Now innings में चार बार आउट किया है, पैंसठ बॉल के अंदर अस्सी रन देके। और मुजीब भी है जिन्होंने उनको सिर्फ तीस बॉल में सत्ताईस रन दिया, रहना बॉल भी नहीं है, छह इनिंग्स में दो बार आउट किया। जॉर्ज ब्राउन जैम्पा के सामने जरूर फंसेंगे, ये जो जैम्पा को खेल गया तो उसका बहुत बड़ा नाम हो जाएगा पूरे ऑस्ट्रेलिया के अंदर, भाई इसमें जैम्पा को धोया, बट वो क्या मुमकिन हो पाएगा, क्या ये खुद अपना सितारा बन सकता है, देखने लायक होगा। मैट रेंचो अगेंस्ट जैम्पा, सैंतीस बॉल अड़तीस रन छह इनिंग्स में दो बार आउट किया है। रॉजर्स ने इनको बाईस बॉल के अंदर सत्ताईस रन देके पांच इनिंग्स में दो बार आउट किया है। Nathan MC Suni versus Ferguson और नॉल तीन में दो। पॉल वाल्टर का देख सकते हैं, मुजीब ने इनको तीन बॉल में दो रन देके एक बार आउट किया है। सैम बिलिंग्स अगेंस्ट जैम्पा, जो मैं आपसे कह रहा था, तेरह इनिंग्स में छह बार आउट किया है, एक सौ दस बॉल में एक सौ पांच रन देके। This is the only battle, Neser Bartlett कोई बैटल नहीं है। और भाई बिग बैश लीग चल रही है यही, इसमें इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड है, सीरीज लीडर बोर्ड है। सीरीज लीडर बोर्ड में क्या होता है, फोर्टी सेवन रुपीज़ की ग्रैंड लीग होती है हर मैच के अंदर, उसमें आपको सिर्फ पार्टिसिपेट करना है और हर मैच के अंदर आपको पार्टिसिपेट करना है, उससे आपके पॉइंट्स कैलकुलेट होंगे। जो सबसे बेस्ट टीम होती है, आपने दस ग्यारह टीम लगा दी तो बेस्ट टीम के पॉइंट कैलकुलेट होंगे हर एक मैचेस के अंदर, और सारे चालीस मैचेस जो होते हैं बिग बैश लीग में उनके पॉइंट्स कैलकुलेट होने वाले हैं। जो सबसे ज़्यादा पॉइंट्स लाता है उसको फॉर्च्यूनर, बहुत सारे प्राइजेस है। इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड भी है, दोनों का फायदा मेरा एफिलिएट बनेगा और आपका इन्वेस्टमेंट जो है वो आ जाएगा विद प्राइस, लिंक नीचे दिया हुआ है। कॉमन कैप्टन सदरलैंड नीसर, अलग जाना तो क्वेनी डिकॉक है, एडम जैम्पा है, टॉम रॉजर्स और फिंचो को भी आप रोटेट कर सकते हैं। चलते हैं फैंटेसी टीम्स की तरफ। ये जो मैच रहेगा स्पेशली आप देखते हो स्मॉल लीग के लिए थोड़ा सा रिस्की रहेगा। मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ मैं अभी आपको थोड़ी देर में वो भी समझा दूंगा, बस पूरा देखो इस चीज़ को जो मैं कह रहा हूँ। एक ये भी है जो टीम मैंने बनाई है अगेंस्ट द ऑड्स बनाई है, ज़्यादातर जो फैंटेसी प्लेयर्स हैं वो ब्रिस्बेन हीट के प्लेयर्स को ले रहे हैं। यहाँ पे मैंने रेनेगेड्स को बैक किया है मैचअप्स के हिसाब से और कुछ डेटा के हिसाब से। तो यहाँ पे डिकॉक है, जो क्लार्क है, जैक फ्रेसविक है, Will Sutherland, Adam Zampa, Kane Stewart, ये दोनों मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन है। बर्लेट टीम है, नीसर है, पॉल वाल्टर है। अब अलग क्या कर सकते हैं इसके अंदर वो भी आपको बताता हूँ मैंने क्यों इतने प्लेयर्स लिए हैं। मैचअप्स के हिसाब से देखते हैं। नई गेंद से इस वेन्यू के ऊपर बहुत थ्रेटफुल रहे हैं टॉम रॉजर्स, वो नई गेंद से आउट कर सकते हैं जॉर्ज ब्राउन को। मनरो अगर खेल भी गए तो बाद में जैम्पा आते हैं, मुजीब आते हैं और दोनों उसको निकाल सकते हैं मनरो को। बट जिस फॉर्म में मनरो आप ड्रॉप भी नहीं कर सकते, तो मैंने उसको लेकर आकर सेफ्टी के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं किया। फिर बात आती है और प्लेयर्स की। ब्रिस्बेन में आते हैं रेंचो, वो अच्छा खेलता है स्पिन, आप उसको लेके जा सकते हैं। नेथन एमसी स्विनी यहाँ पे स्ट्रगल कर सकता है एक हाई क्वालिटी स्पिनर के सामने जैम्पा, और यंगस्टर है वो, और थोड़ा झटपटाएगा अगर रन्स नहीं बनेंगे। फिर बाद में सैम बिलिंग्स आते हैं, उनको जैम्पा निकाल सकता है मैचअप्स के हिसाब से। अब वो, वो मुमकिन होता है तो कहानी है ना जो चलती जाएगी, तो इस हिसाब से मैंने टीम बनाई। क्विंटन डिकॉक इंपॉर्टेंट लगे, जो क्लार्क या टू फायर बड़ा अच्छा क्रिकेटर है। सैम बिलिंग्स आप रोटेट कर सकते हैं। फिंची ग्रैंड लीग में रोटेट करो, बहुत अच्छे नंबर्स हैं, बट मैंने पहले कहा था जो नंबर्स है वो सब आए थे इनकी ओपनिंग करते हुए। अब ये कहाँ पे खेलते हैं? नंबर तीन पे, नंबर तीन नहीं थ्री डाउन। फिर आते हैं मनरो लिया हुआ है, वेल्स थोड़ा सा रिस्की है, यहाँ से आप ट्राई करिए। जैक को मैंने जैक फ्रेस एम से गग को लिया हुआ है। George Brown hitter of the ball है, पहली बॉल से मारना चालू करता आ रहा तो पार। निक मैडिनसन थोड़ा फॉर्म कंसर्न रहा है। मैट रेंशो एक अच्छे नंबर से भाई के इस वेन्यू पे, एक डेढ़ सौ का स्ट्राइक, दो मैचेस में बानवे रन है। और नीसर अच्छा पिक है इस वेन्यू पे। सदरलैंड एक टॉप क्लास है। नेथन एम सी स्विनी रोटेट कर सकते हैं, थोड़े से रिस्की रहेंगे बस। पॉल वाल्टर आपको वैल्यू देके जा सकते हैं अगर गेंदबाजी करने आते हैं तो। स्पेंसर जॉनसन भाई ये महंगा खिलाड़ी है जिनको सिर्फ जनता ने बीस परसेंट लिया है। Kane Richardson important, Zampa important, Mujeeb last minute में मैं देखूंगा। स्वेप्सन आप लेके जा सकते हैं और बॉलेट बैटिंग बॉलिंग दोनों करता है, ये फैक्टर मिल जाता है। टॉम रॉजर्स स्पेशल प्लेयर है, चौदह सिलेक्शन परसेंटेज है। तो देखते रहिए Stats Guruji, मिलते हैं टेली। इस प्लेयर को भी टीम ने ऐड किया है, कूलम वेल्डर को, विडलर को, बट I don't think वो खेलेगा। देखते रहिए Stats Guruji, मिलते हैं टेलीग्राम के ऊपर। लव you guys, सुन, जय हिंद।